हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप सब लोग? और दोस्तों, आप कटिंग लगा के परेशान हो गए हैं, कटिंग लगती ही नहीं है। तो आज मैं आपको बताऊंगी कि कौन-कौन से ऐसे प्लांट हैं जिनकी कटिंग अगर मिट्टी में आपसे नहीं लग रही है तो उसको आप पानी में ग्रो कर सकते हैं। ये जो कटिंग है पानी में बहुत आसानी से चल जाती हैं और इनका पानी चेंज करते रहेंगे तो आपकी ये जो कटिंग है बहुत आसानी से लग जाती है। आपके पास टाइम नहीं है कटिंग को जल्दी से लगाने का, तो आप कुछ अपनी कटिंग को पानी में लगा सकते हैं। पहला प्लांट मैं शेयर करूंगी जो पानी से मैं बहुत आसानी से लग जाता है, वो है स्नेक्स प्लांट सेंसेवेरिया। ये दोस्तों एक लीफ भी अगर आप इसको पानी में डाल देंगे और रख देंगे, इसका टाइम टाइम पर पानी बदलते रहेंगे तो आपको मैं दिखाती हूँ कि ये देखिए रूट, रूट तो आई ही आई है दोस्तों, प्लांट भी इसमें पानी में बन गया है। तो स्नेक प्लांट को आप पानी में बहुत आसानी से लगा सकते हैं। एक छोटी लीफ भी आपको कहीं मिल जाए उसको पानी में डाल दीजिए, बस पानी को चेंज करते रहेंगे तो ये प्लांट लग जाएगा। नेक्स्ट प्लांट शेयर करूंगी, स्वीट पोटैटो वाइन का प्लांट है दोस्तों। ये पानी में बहुत आसानी से ग्रो हो जाती है। इसकी रूट आप देख के ज़बरदस्त इसकी रूट हुई है। और ये एक स्वीट पोटैटो फल होता है जिसको मैंने पानी में इस तरह से रख दिया है। और दोस्तों ये तीन महीने से मेरा ऐसे ही पानी में चल रहा है। नेक्स्ट प्लांट शेयर करूँगी, ये है वॉन्डरिंग जीव का पौधा जिसकी छोटी से छोटी कटिंग आप लेके पानी में डाल देंगे, इसमें भी बहुत आसानी से इसकी जड़ें दिख रही हैं आपको। देखिए एक हफ्ते पहले मैंने इसको पानी में ग्रो किया और इसकी अच्छी ज़बरदस्त रूट आ गई है। तो वॉन्डरिंग जीव को आप मिट्टी में नहीं लगा पा रहे तो पहले इसकी रूट को आप पानी में ग्रो कर लीजिए और फिर जाके इसको मिट्टी में शिफ्ट कर दीजिए। बहुत आसानी से लगने वाला ये पौधा है। नेक्स्ट प्लांट पानी में हर कोई ग्रो करता है, ये है मनी प्लांट। मनी प्लांट की अभी मैंने कटिंग की थी और छोटी-छोटी लीव्स से और छोटे-छोटे प्लांट बचे थे तो मैंने दोस्तों ये पानी में रख दिया। और आपको मैं दिखाती हूँ इतनी एक हफ्ते के अंदर इसकी इतनी अच्छी से रूटिंग हो गई, एक लीफ है और यहाँ से दोस्तों इसमें ग्रोथिंग भी चालू हो गई है। तो मनी प्लांट तो हर कोई पानी में लगा सकता है। नेक्स्ट प्लांट है पानी में ग्रो करने वाला। नेक्स्ट प्लांट है सिंगोनियम। सिंगोनियम को भी दोस्तों आप, आप पानी में ग्रो कर सकते हैं, इसको बॉटल में लगा सकते हैं, आप इंडोर रख सकते हैं और आउटडोर रख सकते हैं। और दोस्तों इंडोर ये ज़्यादा चलता है, पानी आप बदलते रहें समय समय पर तो ये प्लांट लग जाता है। नेक्स्ट प्लांट है डेशिना। दोस्तों डेशिना में भी बहुत ही अच्छे से रूटिंग्स आ जाती हैं। ये अभी मैंने कल ही रखा है शायद, तो दोस्तों इसमें आई नहीं है, लेकिन मैं गारंटी देती हूँ आप इसको पानी में रखेंगे पंद्रह दिन में इसमें बहुत अच्छे से रूटिंग आ जाएगी और ये प्लांट आपका सालों साल पानी में भी रह सकता है।
तो ये जो डेशिना है इसको भी आप कटिंग के इंडोर प्लांट होता है, इसको आप पानी में ग्रो कर सकते हैं। नेक्स्ट प्लांट पानी में ग्रो कर सकते हैं एरेंथमम। ये देखिए दोस्तों, दो दिन पहले, तीन दिन तीन दिन पहले मैंने इसकी एक कटिंग पानी में डाली थी। एरेंथमम की कई वैरायटी होती है, एक पर्पल होती है, एक ग्रीन होती है। तो आप एरेंथमम को कहीं भी आप नोड एरिया से लेके इसको पानी में दस दिन पानी में रखेंगे, बहुत अच्छे से रूटिंग हो जाती है। नेक्स्ट प्लांट शेयर करूँगी कोलियस। दोस्तों कोलियस बहुत ही अच्छा पानी में ग्रो हो जाता है। अगर आपसे कटिंग नहीं लग रही है तो पहले आप इसकी रूट्स को पानी में अच्छे से ग्रो कर लीजिए। ये देखिए एक वीक का रिजल्ट है दोस्तों, एक वीक पहले। बस आपको कटिंग का क्या ध्यान रखना है, कटिंग को छाया में रखना है और इसके पानी को टाइम टाइम पर बदलते रहना है। हर दो दिन में अगर इसका पानी आप बदलेंगे तो बहुत सारे ऐसे प्लांट हैं जो आप पानी में ग्रो कर सकते हैं। नेक्स्ट प्लांट है रोहियो प्लांट, जो दोस्तों बहुत आसानी से पानी में ग्रो हो जाता है। इसकी आपको रूट दिखाती हूँ दोस्तों, अभी एक हफ्ता ही भी नहीं हुआ है और इसमें रूट आ गई है। तो ये जो प्लांट है बहुत आसानी से पानी में आप ग्रो कर सकते हैं। पर अगर आपके पास टाइम नहीं है तो इन प्लांटों को आप पानी में डाल दें और चार पाँच दिन बाद भी लगा सकते हैं। नेक्स्ट प्लांट है स्पाइडर प्लांट। इसके छोटे छोटे रनर होते हैं जिनको आप इसका कट करके पानी में डाल देंगे तो इसकी बहुत अच्छे से रूटिंग्स आपको दिख रही होगी, बहुत अच्छे से इसकी रूट आ गई है। तो ये जो प्लांट है पानी में बहुत आसानी से लग जाता है। इसके बाद आप इनको शिफ्ट कर सकते हैं अच्छे से जब जड़ें आ जाएँ तो। नेक्स्ट प्लांट है वेरीगेटेड चाइनीज़ प्लांट है, बहुत ही सुंदर प्लांट होता है। इसकी छोटी सी छोटी कटिंग, इसके किनारे रूटिंग रूट निकलते रहते हैं, तो आप इसको पानी में डाल देंगे और इसका पानी चेंज करते रहेंगे। तो इस तरह के पौधे आप बहुत सारे ऐसे पौधे हैं जिनको आप पानी में ग्रो कर सकते हैं। इसकी बहुत अच्छे से रूट्स बन जाती है। तो ऐसे प्लांटों को आप अपने गार्डन में पानी में ग्रो कर सकते हैं, इंडोर सजा सकते हैं। तो कई ऐसे प्लांट होते हैं जिनको आप अपने गार्डन में पानी में ग्रो कर सकते हैं। ये अल्टरनेंथ्रा का भी प्लांट है दोस्तों, पानी में ग्रो हो जाता है। आपको मेरी शेयरिंग अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना दोस्तों।